NewsClick की तरफ से आप सबका खबरची भाषा के साथ media par khari khari कार्यक्रम में स्वागत है। खबरची यानी जो खबर ले और खबर दे, और खबर देने वाले मीडिया की भी खबर ले। इस पर अपना अंदाज भी है खरा खरा, हार्ड हिटिंग स्टाइल। मीडिया की चुप्पी, मीडिया में मचा कोहराम, मीडिया द्वारा एजेंडा सेट करना, यानी खबरों की राजनीति, पॉलिटिक्स ऑफ न्यूज़ पर बातें खरी खरी आपके साथ।
We are against the death penalty. They pick up these politically correct causes.
इसलिए उनको इमरजेंसी याद आ रही है।
हिंसा भड़काने के लिए आपको जिम्मेदार
वाह मोदी जी वाह, वाह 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 मोदी।
फूफा जी का डांस या फिर जान देता किसान, आंदोलन के लिए अपना कलेजा सड़क पर फेंकता किसान। हमारे मीडिया ने फूफा जी के डांस पर लगाया ठुमका। जी हाँ, जैसा हमने पहले कहा, ठीक उस समय जब देश का अन्नदाता अपनी मांगों को लेकर आंदोलनरत है, 1 से 10 जून तक हड़ताल पर है, तब हमारा मीडिया, हमारे टीवी चैनल फूफा जी के डांस पर ठुमका लगा रहे हैं। देश के किसान लंबे समय से अपनी उपज का सही मूल्य, स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों के अमल के बारे में बात कर रहे हैं, भंडारण की उचित व्यवस्था के बारे में मांग कर रहे हैं, पानी और बिजली को लेकर आंदोलन की राह पर हैं। किसान मुक्ति संसद से लेकर मुंबई तक का मार्च और अब किसानों की हड़ताल, यानी किसानों का गुस्सा उबाल पर है। लेकिन इसकी अनदेखी, इसका किस तरह से मजाक बनाया जा रहा है, यह एक हैरानी वाली बात है। और तो और दिल को दुख पहुंचाने की बात है कि जब देश का अन्नदाता दुखी है, परेशान है, आत्महत्या कर रहा है, उस समय उसके दुख को व्यापक जनता तक पहुंचाने के बजाय, उस पर चर्चा करने के बजाय हम ठुमका लगा रहे हैं।
जिनके डांस की मुरीद दुनिया कभी हुआ करती थी, वो आज खुद डब्बू जी के डांस के मुरीद हो गए हैं। मध्य प्रदेश के डब्बू जी के डांस स्टाइल ने सोशल मीडिया पर ऐसा धमाल मचा दिया है।
जब किसान अपने आंदोलन पर उतरे हुए हैं, गुस्से में हैं, ठीक उसी समय एक फूफा जी का डांस आता है।
और एक शादी समारोह में डांस के बाद रातों रात स्टार बन चुके संजीव श्रीवास्तव को शनिवार को विदिशा में नगर पालिका अध्यक्ष मुकेश टंडन ने सम्मानित किया। कार्यक्रम।
जिस पर मीडिया तो डांस करता ही करता है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, जहां इस समय बहुत सरगर्म माहौल है, ट्वीट किसानों पर नहीं करते, बात किसानों पर नहीं करते, वो ट्वीट करते हैं फूफा जी के डांस के बारे में और बताते हैं कि मध्य प्रदेश में इस तरह का हुनर कितना मौजूद है। और मीडिया दौड़ पड़ता है उन फूफा जी के पास पहुंचने के लिए, उनका इंटरव्यू करने के लिए, और किसानों की मांग पूरी तरह से मीडिया के मुख्य परिधि से बाहर हो जाती है। अगर हम बात करें हड़ताल के पहले दिन पर, तो किसानों की राय जानने के बजाय किसान क्यों आंदोलन पर उतरे, किस लिए उन्होंने ये फैसला किया कि दूध से लेकर सब्जियां वो सड़क पर फेंकेंगे, उन्हें नहीं बेचेंगे, तमाम न्यूज़ चैनलों ने दौड़ा दी अपने रिपोर्टर मंडियों की ओर, शहरों में, और यह बताने की कोशिश की गई कि किसानों के इस आंदोलन की वजह से सब्जी कितनी महंगी हो रही है, बच्चों को दूध मिल रहा, अ, मिलना मुश्किल हो गया है।
modi sarkar के खिलाफ किसानों का मोर्चा। दस दिनों तक अनाज की सप्लाई बंद करेंगे किसान। शहर नहीं पहुंचने देंगे सब्जी, दूध और अनाज। किसान आंदोलन से शहर में मचेगा हाहाकार। दस दिन के आंदोलन से पड़ेगी महंगाई की मार।
सबसे बड़ी बात यह थी कि अगर किसान इस बात पर उतर आए कि हमें अपनी फसल, अपनी उपज, अपनी जो तमाम सब्जियां हैं वह बेचनी नहीं है, टमाटर जहां पे लोग पचास पैसे किलो का कीमत उनको नहीं मिल पा रही है और वो सड़क पर फेंक रहे हैं लंबे समय से, ऐसा नहीं कि रातों रात हुआ, इस ये आंदोलन एक लंबी प्रक्रिया की परिणति थी, लेकिन उन तमाम चीज़ों पर सह-, सघन रिपोर्ट करने, रिपोर्टर को वहाँ भेजने, मीडिया की वहाँ कवरेज करने के बजाय पूरी कोशिश ये रही कि इसे डिस्क्रेडिट किया जाए। और तो और देखिए, देश के कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह किस तरह से क्या नेक विचार व्यक्त करते हैं किसानों की हड़ताल पर।
केंद्रीय कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह ने विवादित बयान दे दिया है।
मीडिया में आने के लिए कुछ अनोखे काम करने पड़ते हैं, तो निश्चित रूप से कुछ लोग अनोखे काम कर रहे होंगे, लेकिन देश में अभी 12-14 करोड़ किसान हैं, तो किसी भी संगठन में हजार, पाँच सौ, दो हजार, चालीस हजार, पचास हजार किसान स्वाभाविक है। और मीडिया में आने के लिए तो कुछ अनोखा काम करना ही पड़ता है, जो ना होता हो।
यानी देश के कृषि मंत्री का कहना है कि किसान पब्लिसिटी स्टंट कर रहे हैं। ये पहली बार ऐसा नहीं बोला, इससे पहले भी कृषि मंत्री ने कहा कि किसान की जो आत्महत्या है वह पारिवारिक वजह से है, वो यौन समस्याओं की वजह से है, यानी खेती में संकट नहीं है। कृषि मंत्री के अनुसार सारा संकट या तो पब्लिसिटी का है या सारा संकट उनकी घरेलू व्यवस्था का है। और इस तरह का क्रूर मजाक करने वाले कृषि मंत्री अकेले नहीं हैं। मध्य प्रदेश के भाजपा के एक मंत्री भी, एक विधायक वीडियो पे सामने बोलते हैं कि किसानों को जूते से मारना चाहिए क्योंकि उनको इतना मिल चुका है और इतना खाने के बाद भी वो आंदोलन कर रहे हैं।
किसान जात चोर है, साले बदमाश है किसान। किसानों को जूते मारना चाहिए, जूते खाने लायक हैं किसान लोग।
कई बार तो ऐसा लगता है कि शायद देश के किसान आत्महत्या करके अपनी गाढ़ी कमाई का फसल सड़कों पर फेंक कर, सब्जियों को सड़क पर फेंक कर प्रधानमंत्री से टक्कर ले रहे हैं। और भाजपा को डर इस बात का है क्योंकि उनके हिसाब से देश में पब्लिसिटी स्टंट करने का अधिकार, सर्वाधिकार सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को है। कोई इनसे टक्कर ले, किसी और के बारे में खबर बने, ये कैसे गवारा हो सकता है? कितना शर्मनाक है ये सब। इस तरह से मीडिया में एजेंडा कैसे सेट होता है, किन चीज़ों पर मीडिया अपना खेल खेले, दिन भर कौन सी खबर चले, इसका एक छोटी सी बानगी आपने देखी कि किस तरह से तय हो जाता है कि हम डांस करेंगे। इसी बीच उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा एक और ज़बरदस्त बयान देते हैं। उनका बयान आता है, सीता मैया टेस्ट ट्यूब बेबी थी, देश की पहली टेस्ट ट्यूब बेबी थी।
सीता जी का जन्म हुआ तो घड़े से हुआ, उस समय टेस्ट ट्यूब बेबी का कोई ना कोई प्रोजेक्ट रहा होगा उस प्रकार का, जो घड़ से हल हल चलाया जनक जी ने और उसके घड़े के अंदर से वो बेबी निकली, सीता जी बन गई। ये कोई ना कोई टेक्नोलॉजी जो आज का जो टेस्ट ट्यूब बेबी है कुछ रहा होगा।
और फिर दोबारा से होड़ लग जाती है इसको कवर करने की, इस पर पक्ष विपक्ष लेने की। मीडिया में किस तरह से एजेंडा तय होता है, जब सत्ता को परेशान करने वाली खबरें सड़कों से लेकर गांवों से लेकर शहरों तक पहुंचती हैं, ठीक उस समय मीडिया पर विमर्श बदलने के लिए अचानक कोई ट्वीट आता है, अचानक कोई बयान आता है।
BJP's Giriraj Singh stokes controversy with his tweet equating the opposition to Maoists. Now remember, Giriraj Singh ये कोई पहली बार कंट्रोवर्शियल बयान नहीं दे रहे हैं। इससे पहले उन्होंने कहा था कि जो मोदी विरोधी हैं उनको देश छोड़कर चले जाना चाहिए, उनको पाकिस्तान चले जाना चाहिए। And now he is saying opposition is equal to Maoists.
पहले से विवादों में रहे गिरिराज सिंह यह बयान देते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हटाने के लिए ओसामावादी, नक्सलवादी और पता नहीं क्या क्या वादी सारी ताकतें जुट रही हैं और इनको हिंदुत्व के एजेंडे के साथ कड़ी टक्कर दी जाएगी और फिर इस पर भी बहस शुरू हो जाती है। यानी मीडिया किस तरह से दिए हुए पैरामीटर्स, दिए हुए एक पूरी परिधि में बहस को मोड़ता है, तरोड़ता है और उस पर फिर दिन भर कोहराम मचा रहता है। ये है मीडिया द्वारा पैदा किया कोहराम और यह है मीडिया द्वारा कुछ मुद्दों पर अख्तियार की गई चुप्पी।
उत्तर प्रदेश के कैराना उपचुनाव में साझा विपक्ष के उम्मीदवार तबस्सुम हसन की जीत पर मीडिया की कवरेज देखते ही बनती है। बताया गया, क्या मोदी विपक्ष के इस चक्रव्यूह को तोड़ पाएंगे? भानुमति ने कुनबा जोड़ा, हिंदुओं की हार, मुसलमानों का वार और ना जाने क्या क्या। और इसमें तो सोशल मीडिया में भी हद ही हो गई। उसने हिंदुओं के ध्रुवीकरण के लिए तबस्सुम हसन का एक फर्जी बयान खूब चला, खूब चलाया गया और उसमें कहा गया था कि यह अल्लाह की जीत है और राम की हार, और इसके जरिए एक लंबा संदेश दिया गया। यह सब तो फर्जी था, इसके बारे में थोड़ी बहुत बात भी हुई, लेकिन भाजपा के प्रवक्ता जो एंकर के रूप में रूप धारण कर चुके हैं, संबित पात्रा ने खुलकर इस पर हिंदू मुसलमान किया और उनके बयान को 2019 की भाजपा की रणनीति से जोड़कर खूब दिखाया गया। संबित पात्रा ने खुल के कहा, देखिए कि जिस अगर मुसलमान एक जगह हो जाएंगे तो हिंदुओं को एक साथ आना ही होगा और 2019 में भाजपा की जीत कैसे सुनिश्चित होगी। देश का प्रमुख हिस्सा कश्मीर लगातार सुलग रहा है, लगातार खबरें आ रही हैं, अलग-अलग किस्म की खबरें आ रही हैं। जब पाक से वहाँ से गोले आते हैं तब खबरें बनती हैं, लेकिन पिछले दिनों एक बहुत ही परेशान कुन खबर आई जिस पे बहुत कम चर्चा मीडिया में हुआ। कश्मीर में, कश्मीर की राजधानी श्रीनगर में सीआरपीएफ की वैन एक नागरिक को कुचल डालती है, जिसका पूरा फुटेज आपके सामने है। वो बहुत ही हृदय विदारक फुटेज है, जहाँ पे दिखाया जाता है कि किस तरह से एक वैन उस आंदोलनकारी व्यक्ति के ऊपर चढ़ रही है, उसे रौंद रही है, उसे रोकने की कोई कोशिश नहीं होती और उसके बाद उस आदमी की मौत हो जाती है। इस तरह की हिंसा, बर्बर हिंसा, वह भी राज्य की राजधानी में बिना किसी उकसावे के साथ एक जब घटना होती है, इस पे कश्मीर में तो बवाल होता ही है, लेकिन मीडिया में बहुत सोची समझी चुप्पी है। बहुत कम इस पे बातचीत हुई कि इस तरह की वारदात क्यों हुई, जो दोषी थे उनके खिलाफ कोई कार्रवाई हुई कि नहीं हुई। कश्मीर पर बात करने से पहले मीडिया बहुत डरता है और वह सोचता है कि कहीं उसका कोई स्टैंड ऐसा ना हो जो केंद्र सरकार की तयशुदा नीतियों के खिलाफ हो। और यह एक उसका एक एग्जाम्पल है, यह एक उसका उदाहरण है कि इतना जो राजधानी में हुआ उस पर हमने जो चुप्पी साधी रखी। एक बात चलते चलते और, पिछले दिनों पांचजन्य जो आरएसएस का मुख्य पत्र है, इसने एक अपने संपादकीय में एक बड़ा ज़बरदस्त उल्लेख किया। पश्चिम बंगाल में हुई हिंसा के बारे में उसमें चर्चा थी और उसमें बताया कि सिर्फ दो टीवी चैनल, आप सोच ही रहे होंगे ये टीवी चैनल कौन है जिस पे आरएसएस को पूरा भरोसा है, वह है रिपब्लिक टीवी और जी टीवी।
तो पांचजन्य ने बताया कि सिर्फ यही दो टीवी चैनल हैं जिन्होंने सही ढंग से देश के हित में खबरें दी, बाकी सारे चैनल्स उनकी कसौटी पे खरे नहीं उतरे। मीडिया को कैसे देखता है एक प्रमुख वैचारिक संगठन, इससे भी हमें पता चलता है कि मीडिया में किनकी साख क्या है। आज बस इतना ही। पैनी नज़र और चुभते सवालों के साथ आपसे फिर रूबरू होते हैं अगले हफ्ते। नमस्कार।